जन्वा टाइम्स के न्यूज रूम से मैं आपके साथ सोहेल एम्स के नर्सिंग स्टाफ को नहीं है कैशले सुविधा अखिल भारती आईर विज्ञान संस्था एम्स मैं मरीजों के इलाज में लगी नर्सों को अस्पताल के भी तर अलग से कोई सुविधा नहीं मिलती तारीख भी बागी मरीजों की तरह बरसो बात मिलती है वो अगर बाहर इलाज कराते हैं तो गैशले स्टाफ की सुविधा नहीं मिलती अपनी ऐसी ही कुछ मांगों को लेकर एम्स की नर्सों ने आज सेभू खड़ताल सुरू कर दी है एम्स में सिर्फ आम मरीजों को ही नहीं नर्सिंग स्टाफ को भी इलाज के लिए लंबी तारीर मिलती है बाहर इलाज करवाएं तो उसका पैसा रियंबर्स नहीं होता है क्योंकि कैसलेज की स्वीधा इनके पास नहीं है नर्सिंग स्टाफ के प्रहलात कुमार यादव कहते हैं कि हमारे मित्र की पतनी का एमपनो प्लास्टिक कान की छोटी सी सर्जिरी होनी थी पर तारीक दो हजार चबिस की मिली हमारा इएच एस बेनिफीशियरी का छेसो पचास रुपे हर महीने कटता है पर बाहर अगर इलाज करवा लिया तो पैसा रियंबर्स नहीं होता ऐसी परिशानी बताने वाले नर्सिंग स्टाफ के और भी लोग मिले हैं एम्स में सीनियर नर्सिंग आफिसर मीनू सर्मा बताती है कि बेटी के इलाज के लिए वाइरिंग के लिए यहां लेकर आई डेट मिली तो साल बात की यहां इलाज करवाएं या बाहर करवाएं दो साल में प्रॉबलम कहां से कहां पहुंच जाएगी इसलिए बाहर करवाया सत्यग रह के तोर पर यहें एम्स के नर्सिंग स्टाफ की दो दिन की रिले हांगर स्ट्राइक है कामकाच पर असर ना पड़े इसलिए जो शिफ्ट में नहीं है वे धरने पर है एम्स नर्सिंग उनिवर्सिटी के अध्यक्स हरिश कुमार काचला मांग को लेकर कहते हैं कि हमारी मुखे तीन मांगे हैं पहला कैसलेज की सुविधा दूसरा आवासिय सुविधा मिले और तीसरा छटे और साथवे वेतन आयोग की स्पामियों को दूर किया जाए उखड़ताल से पहले इन सब ने तीन दिनों तक काली पट्टी बांध कर काम किया आंदोलन कारी 16 अक्तूबर को कैंद्री स्वास्थे मंतरी हर्श वधन के घर तक पैदल मार्च करेंगे उन्होंने मांग ना सुनने की हालत में कामकाज का वहिश्कार करने की चेतावनी दी है जन्वाट टाइम्स के साथ चुड़े रहने के लिए जन्वाट टाइम्स के न्यूस चैनल को सब्सक्राइब चुरूर करें धन्यवाद